Madhya Pradesh की बेटियां आज आसमान की बुलंदियों को छू रही हैं, मिसाल कायम कर दूसरों के लिए प्रेरणा बन रही हैं। इसी का उदाहरण है राजगढ़ जिले में खेतीहर मजदूर श्री देवनंद भिलाला की 27 वर्षीय बेटी कुमारी संध्या भिलाला, जो सशस्त्र सीमा बल में नियुक्ति के बाद जब पहली बार वर्दी में अपने पैतृक गांव पहुंची, तब ग्रामीणों ने ढोल थाप पर उनका जोरदार स्वागत किया। ये क्षण परिवार और ग्रामवासियों के लिए गर्व और खुशी का क्षण था। संध्या पहले अपने पिता का खेती के काम में हाथ बटाती थी और अपनी पढ़ाई का खर्च निकालने के लिए बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाती थी। आज उनकी लगन ने उन्हें इस मुकाम तक पहुंचाया है। अपने स्वागत से अभिभूत संध्या कहती हैं कि मेरे गांव में मेरा ऐसा भव्य स्वागत होना मेरे लिए काफी भावनात्मक पल है। उन्होंने कहा कि माता-पिता के समर्थन के बिना उनके लिए ये लक्ष्य हासिल करना संभव नहीं था। आज वो अन्य महिलाओं से भी सशस्त्र बलों में शामिल होने की अपील कर रही हैं। संध्या को मुख्यमंत्री श्री shivraj singh chouhan ने भी ट्वीट कर सशस्त्र सीमा बल में नियुक्त होने पर हार्दिक बधाई दी है। प्रदेश की ऐसी लाडली पर हमें गर्व है।